हेलो दोस्तों, दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्स्टेम रोडवेज में तो दोस्तों हमने लास्ट रिक अपनी भाई खरीदी थी और इसके उपर कोई डिटेल इसके स्पेसिफिकेशन इसकी वीडियो में नहीं बना पाया पर आज टाइम मिला बना रहा हूं कुछ टाइम लग गया इसको बनाने में पर कोई नहीं आज हम बताएंगे आपको अपनी X-Pulse की डिटेल से इसके स्पेसिफिकेशन और फीचर्स इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं जिसके लिए हमने इस बाई को च्यूज किया लेने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो और जानते हैं X-Pulse की फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन और एक वाकरा तो दोस्तों यह है अपनी X-Pulse यह सबसे पहले हम एक वाकराउंड ले रहे हैं उसके बाद इसकी स्पेसिफिकेशन और फीचर्स की बात करेंगे कि क्या इसके अंदर स्पेसिफिकेशन से और क्या इसकी वीचर्स है अभी हमने आपको दिखाया इसका एक 360 व्यू मतलब बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की तो चलते हैं सबसे पहले सामने से तो दोस्तों इसके अंदर जो है है एडलाइट जो है वो अपनी LED हैडलाइट दी हुए है मटगाड थोड़ा सा सामने का मटगाड इसका उच्छा है सामने जो टैर है इसका 21 इंची है और पीछे प्लाइट वाला टैर 18 इंची टैर इसके अंदर आता है सवरी 17 इंची टैर है वह इतना कंफर्म नहीं हुए वह आएगी देखे लेगे यह सामने विंड गाड दिया हुआ एर गाड जो आपको सीधे विंड आपकी जो आएगी उसको इंडरेंस को रोकता है है एंडल के आपको ABS के साथ आता है ABS के साथ मतलब सिंगल चैनल ABS है जो फ्रेंट फ्रेंट में और आप बात करें इसके इंस्टुमेंट क्लस्टर की जहां मैं बात करूं तो इसका इंस्टुमेंट क्लस्टर जो है वो फुली डीजिटल है और इसके अंदर सारी चीजें ये शो करता है टाइम है आपका टाइम आएगा इसके अंदर कितने किलोमेटर है रेस का है गेर का है वो सारी बताता है और दूसरा आप इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट भी कर सकते हैं अब जो इसका हैंडल बार वो थोड़ा वाइड दिया हुआ है क्योंकि एडवेंचर टूरर है इसलिए हैंडल बार थोड़ा सा वाइड दिया हुआ है जिससे आप इस बाइक के सही पोस्चर आप ले सकें उसके बाद आते हैं इसकी तंकी के उपर जो थोड़ा सा इसकी तंकी जो है स्लिक सी दी हुए ज्यादा मस्कूलर नहीं है उसके उपर ये एक प्लास्टिक रबर का लगा वह जोत तेंगे को गार्ड करता है इसकी वाट जो फीयूल टैंक तो उसको गार्ड करता है दूसरा सीट जो क्काफी अच्छी कुशन की शीट है और यह जो से का चांग की पिछimana कर से पिछिंग पोश्चेर distinguished वह ज ağmt बैग उसको रखने के लिए मनाया हुआ है पीछे का मटगार्ड भी अपने और बाइक को एवरेज उचा दिया हुआ है चेन ड्राइव सिस्टम है तो यह सारी चीजें इसकी यह स्पेसिफिकेशन सीट के नीचे एक चार्जिंग पॉइंट भी इसके अंदर मिलता है अब बात करें दोस्तों इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की तो यह 200cc का इंजन है जो ओइल पूल के साथ आता है यह देखें ओइल कूल सिस्टम है और चेन ड्राइव सिस्टम है इसमें पीछे मोनो सॉक्ष सस्पेंशन है फ्रेंट में डूल सस्पेंशन है दूसरा ड्रेयर में भी इसके disc brake आते हैं ये disc brake के साथ ये बाइक आते हैं दोस्तों ये बाइक जो है hero ने पूरा complete adventure tourer bike के रूप में प्रस्तुत ये अपनी first adventure tourer bike ये hero ने बनाया है इसको off-roading के परपद से इसको तयार किया गया है इसी साब से इसको सारा design किया गया है टेल लाइट भी इसमें leds दी है जो इसमें led नहीं है वो इसके indicators है वो जो इसका आप देख रहे हैं कि जो ये exhaust है इसका ये भी काफी उच्छा दिया हुआ इसके उपर एक guard दिया हुआ था कि ये गरम ना हो इसके self-start और kickstart दोनों options के साथ ये आती है और अपनी जो x-pulse है ये ये है बियर 6 वर्जन दोस्तों ये हमने आपको बताई सारी x-pulse की feature और specification इंजन specifications अब हम आपको बताने वाले हैं कि हमने इस bike को खरीदा कियों जी हाँ सबसे सस्ती adventure tourer bike ये है ADV इंडिया के अंदर सबसे सस्ती adventure tourer bike है इससे सस्ता जो आता है दूसरा इससे महंगा है थोड़ा इससे सस्ता कुछ भी निया बस इससे महंगी होते चले जाएंगे और hero इसकी बात करूं तो यह मैंने पहले भी बताया कि एक लाग्टीश अजार रुपय ओन रोड़ पढ़ती है और हमने इसे hero लाइकन को भी दबाई अगर आप चैनल के नए है तो मिलेंगे नेक्स वीडियो में किल दें ओके टाटा बाई बाई